दोस्तों ये देखिए, ये मेरा अडेनियम का प्लांट है और ये देखिए कितना ऊपर से नीचे तक पूरा फूलों से भरा पड़ा है और ये एक है देसी वैरायटी है। इसके हाइब्रिड वैरायटी भी बहुत सारे आते हैं और बहुत सारे इसके कलर भी आते हैं जो कि एक से एक देखने में लगते हैं। बहुत ही प्यारा ये प्लांट है, बहुत नाजुक प्लांट है। लेकिन दोस्तों इसमें अगर हमें ढेर सारे फूल लेने हैं तो इसको केयर भी करनी पड़ती है। और ये मैं अपने एडेनियम के प्लांट में देखिए कोई भी केमिकल वाले फर्टिलाइज़र नहीं डालती हूँ, बिल्कुल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र डालती हूँ। और वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र से मेरे ये प्लांट में देखिए ये छोटा सा कटिंग मैंने लगाया था इसी प्लांट के, तो बहुत छोटा है और आठ इंच के पॉट्स में लगाया है। तो देखिए इसमें भी कितने अच्छे से पूरा जो ब्रांच है उसमें फूलों से भरा हुआ है। और इसके बीज जो निकले थे उससे मैंने ये बीज तैयार किया। तो देखिए इसमें भी बेबी प्लांट निकल आए हैं। तो इसको कटिंग से लगाना आसान है, बीज से भी लगाना बहुत आसान है। तो आज सारी डिटेल मैं इसको आप लोग के साथ शेयर करूँगी कि इसकी मैं केयर कैसे करती हूँ अपने एडेनियम plants की, और इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र देती हूँ, कैसे इसको पानी देती हूँ और विंटर में इसकी कैसे देखरेख करती हूँ, क्योंकि ये विंटर में रेस्ट में चला जाता है। तो सारी डिटेल मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो अपने चैनल grihavatika में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अडेनियम का प्लांट एक बहुत ही खूबसूरत परमानेंट प्लांट है और ये गर्मियों में बहुत ज़्यादा फूल देता है। इसके हाइब्रिड वैरायटी भी बहुत सारे कलर में आते हैं, इतने सारे कलर में आते हैं कि इसके कलर देखते बनता है ये। लेकिन ये प्लांट जो होता है कोडेक्स, इसके जो रूट्स होते हैं वो कोडेक्स जैसा बन जाता है, कोडेक्स होता है। ये बहुत ही खूबसूरत इसके रूट से ही पहचाना जाता है। इसके रूट्स जो होते हैं बहुत खूबसूरत होते हैं। लेकिन जब हम कटिंग से plants तैयार करते हैं दोस्तों, तो उस plants में कोटे, कोडेक्स नहीं बनता है। ये देखिए मैंने यहाँ पर कटिंग से तैयार किया है और इसमें बहुत सारे ब्रांच भी निकला है, लेकिन इस plants को एक पेड़ जैसा शेप दिया है, लेकिन इसमें कोडेक्स नहीं है और ये बिल्कुल वृक्ष का रूप ले लिया है। इतने ज़्यादा इसको प्रून किया था मैंने फरवरी में और प्रूनिंग के बाद इतने ज़्यादा इसमें ब्रांच निकले हैं। देखिए कितना ज़्यादा ब्रांच निकले हैं और बिल्कुल एक पेड़ पेड़ जैसा बन गया और पूरा फूलों से ये लद गया है। तो ये जो मेरा प्लांट है दोस्तों, ये मैंने कटिंग से तैयार किया है और यहाँ पर बीज से एक मैंने इसी प्लांट के पिछले साल बीज लिए थे, उससे ये बेबी प्लांट मैंने बनाया है। देखिए ये बीज से, तो इस बीज का जो प्लांट बनेगा उसमें कोडेक्स बहुत अच्छे से बनता है, जो कि देखने में बहुत प्यारा लगता है। तो दोस्तों इसको फूल लेने के लिए सबसे पहली बात है कि ये इसको प्रॉपर सनलाइट चाहिए, क्योंकि ये धूप में रहने वाला प्लांट है। अगर इसको धूप से हटाते हैं तो इसमें पत्तियाँ ढेर सारी आ जाएंगी, लेकिन फूलों का नामो निशान नहीं होगा। इसलिए इसको सर्दी हो या गर्मी, कोई भी मौसम हो दोस्तों, इसको धूप से बचाना बहुत धूप में इसको रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि धूप में अगर रखेंगे तभी इस plants की ग्रोथ ज़्यादा होती है और इसमें फूल भी ज़्यादा खिलते हैं। तो इसको जब लगाते हैं दोस्तों तो इस plants के लिए मायने नहीं रखता है कि इस किस साइज़ का गमले हम ले, क्योंकि ये गमले छोटे गमले में भी बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है, बड़े गमले में भी अच्छे से सर्वाइव करता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने आठ इंच के गमले में लगाया है और ये कटिंग से जो लगाया है ये आठ इंच के गमले में लगा कर छोड़ दिया था। इसमें देखिए कितने ज़्यादा ब्रांच आए हैं और बहुत अच्छे से चल रहा है। और यहाँ पर देखिए ये छः इंच के पॉट्स में लगाया है, ये बीच से मैंने लगाया था और ये इसमें देखिए कोडेक्स बनना भी शुरू हो गए हैं और कितने ज़्यादा ब्रांच निकले हैं। तो दस इंच से लेके आप छोटे गमले आठ इंच, छः इंच, चार इंच के गमले में भी लगा सकते हैं। बस इसकी चौड़ाई बहुत मायने रखती है कि ये जो गमला है ये थोड़ा चौड़ा होना चाहिए, क्योंकि इसका जो कोडेक्स है, रूट्स होता है, वो फैलता है, इसलिए इस गमले की चौड़ाई ज़्यादा मायने रखती है। जब अडेनियम के प्लांट में पानी डालने की बात आती है तो आ, सोच में पड़ जाते हैं कि इसमें कैसे पानी डालें, क्योंकि इसके जो कोडेक्स होते हैं, इसके जो रूट्स होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा पानी रहता है, इसलिए इसको पानी की कम ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अभी मौसम बहुत गर्म चल रहा है, गर्मियों का मौसम चल रहा है, वैसे में अगर इसे हम पानी नहीं डालेंगे तो ये प्लांट सूखने सा लगता है, मुरझाने जैसा लगता है। तो गर्मियों में इसको पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप एक टाइम इसको ज़रूर रोज़ के रोज़ पानी इसमें डालें। और विंटर में आप इसको पानी नहीं भी देते हैं, कभी दो तीन महीने भी हो जाते हैं अगर पानी नहीं देते हैं तो भी ये plants बहुत अच्छे से चलता है, क्योंकि उस समय ये रेस्ट में रहता है। तो उस समय इसको ना भोजन की ज़रूरत पड़ती है और ना पानी की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अभी इसे भोजन की भी ज़रूरत है और अभी पानी की भी ज़रूरत रहती है, तो इसलिए इसको पानी अभी दिन में एक बार ज़रूर डालें, शाम या सुबह में, क्योंकि ये जब हम इसमें पानी डालेंगे तभी इसको एनर्जी मिलती है और ये फूल खिलने की ताकत रखता है। तो वैसे तो हर ब्रांच में इसके पानी सेव रहता है, लेकिन इसको जब हम अभी पानी डालते हैं तो ये अपनी एनर्जी को एनर्जी अपने फूलों पर वेस्ट करता है, तो फूल इसमें ज़्यादा खिलते हैं। तो दोस्तों इसमें पानी हमेशा गर्मियों के दिन में डालें, लेकिन सर्दियों के दिन में ये ध्यान रखें कि इसको पानी ना के बराबर हो, यानी एक दो महीने के में एक बार कभी आप दे भी दें तो ये बहुत अच्छे से plants चलता है। और इस plants में दोस्तों अगर हम कटिंग से लगा रहे हैं या फिर इसको प्रूनिंग कर रहे हैं तो इसमें बहुत जल्दी फंगस लग जाते हैं या फिर रिपोर्ट करते हैं। तो जब भी हम इस plants को रिपोर्ट करें तो ध्यान देने वाली बात है कि इसमें हमेशा जब कटिंग करें तो इसमें फंगीसाइड लगा दें, या फिर जब रिपोर्ट करें तो इसको फंगीसाइड से इसको रूट को नहला दे या फिर धो दे, तो ये plants हेल्दी रहता है, वरना ये अंदर ही अंदर ये प्लांट ख़राब होने लगता है, गलने लगता है। तो इसमें नीचे से ही फंगस लग जाते हैं, रूट्स में फंगस लग जाते हैं। अब जब ब्रांच में कटिंग करते हैं तो वहाँ से फंगस लग जाते हैं। तो आप इसमें फंगीसाइड का या फिर हल्दी का भी लेप लगा सकते हैं।
विंटर में दोस्तों ये प्लांट जो होता है बिल्कुल रेस्ट में चला जाता है, सारी पत्तियाँ रिमूव हो जाती है, गिर जाती है, केवल ब्रांच बच जाते हैं। उस समय इसको ना भोजन की ज़रूरत पड़ती है और ना ही पानी की ज़रूरत पड़ती है, बिल्कुल रेस्ट में रहता है। तो जो अभी हम पानी डालते हैं या फिर ये जो स्टोर करके अपने आप में पानी रखता है, उसे से ये तीन चार महीने तक अपने आप से काम चलाता है और बिल्कुल इसको ना खाद देने की ज़रूरत पड़ती है, ना पानी देने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती है, फरवरी मार्च का मौसम आता है, इसमें ग्रोइंग पीरियड शुरू हो जाता है और उस समय इसमें कटिंग करने का या फिर इसमें खाद पानी देने का समय होता है। और फिर देखिए अभी भी आप इसमें फ्लावरिंग हो रही है तो इसको अभी भी खाद पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो कोई भी खाद पानी डालने के लिए दोस्तों सबसे पहले plants की गुराई करना ज़रूरी है। गुराई करने से plants तो हेल्दी होता ही है, वैसे भी अगर खाद डालने के पहले या फिर बाद में कभी भी कोई भी plants की गुराई बहुत ज़रूरी है। तो गुराई कर लेते हैं सबसे पहले। देखिए यहाँ पर मेरे चार plants हैं और ये कुछ कटिंग से है, कुछ बीज से लगाए हुए हैं, सबकी गुराई मैंने कर ली है। और खाद जो मैं अपने इस plants में देती हूँ दोस्तों, ये देखिए आ, ये है बनाना पील्स, यानी ये इस तरह के जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है ये मैं हमेशा बना के रखती हूँ, बहुत सारे plants में देती हूँ। तो ये दो दिन से मैंने रखा है और यहाँ पर ये पोटास लिया है। हालांकि ये जो लिक्विड मैंने बनाया है उसमें भी पोटासियम रहता है और ये पोटास है, इसमें भी भरपूर मात्रा में पोटासियम रहता है। तो इसको दोस्तों देना कैसे है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो इसको डायरेक्ट नहीं देना है। देखिए मैं इसको कैसे बनाती हूँ। यहाँ पर मैंने इसके आध, ये मेरा डेढ़ लीटर का है और इसमें ढाई सौ ग्राम मैंने ये लिक्विड जो बनाना लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाया है वो लिया है। देखिए, और ये बिल्कुल दो दिन से डिकम्पोस्ट होके बिल्कुल ए, खाद बन गया है। और उसमें मैं ये डाल रही हूँ एक मुट्ठी के आसपास पोटास। बहुत ज़्यादा पोटास नहीं डालना है दोस्तों, एक मुट्ठी के आसपास मैंने डाला है। और इसे मिक्स करके इसको कम से कम मैं अभी शाम का वक्त है और शाम के वक्त ये मैं फर्टिलाइज़र बना रही हूँ, इसको रात भर के लिए इस तरह ही छोड़ के रख देंगे। देखिए इस तरह से मिला के रख दीजिए। और ये सुबह में जब कोई भी फर्टिलाइज़र दे, शाम या सुबह कोई दे, और ये जो बचा हुआ है ये आप किसी भी plants में दे सकते हैं या आप ऐसे भी दे सकते हैं। तो शाम या सुबह में आप फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो देखिए ये मैंने रख दिया है और सुबह मैं कल इसमें डालूंगी। तो चलिए इसको सुबह में देखते हैं। और अपने Adenium plants में या फिर कोई भी plants को हेल्दी रखने के लिए, इसके रूट्स को हेल्दी रखने के लिए इसमें आप बोनमिल दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बोनमिल मैंने एक मुट्ठी लिया है, आठ इंच के या फिर दस इंच के गमले के लिए ये बोनमिल बहुत अच्छा होता है। तो आप कोई भी प्लांट में बोनमिल देंगे तो उसका जो रूट्स होता है वो हेल्दी होता है। अब चलिए दोस्तों सुबह आग हो गई है और सुबह होने के बाद देखिए ये फूल कितने अच्छे लग रहे हैं और हल्की हल्की धूप भी निकल आई है। तो अब देख लेते हैं कि जो मैंने फर्टिलाइज़र डाला था वो कैसा है और वो डिकम्पोस्ट होके किस कलर का हो गया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो कल शाम को डाला था ये फर्टिलाइज़र, ये बिल्कुल डिकम्पोस्ट हो गया है और इसको चला लेते हैं। और डिकम्पोस्ट होने के बाद देखिए दोस्तों इसका जो कलर है बिल्कुल ऑरेंज कलर में बहुत ही खूबसूरत कलर बन गया है।
तो ये पोटासियम का जो डबल मिक्स जो फर्टिलाइज़र है, ये हमारे एडेनियम में बहुत ज़्यादा काम करता है। इसको डबल पोटास मिलता है, पोटासियम मिलता है। तो यहाँ देखिए इसका कलर बिल्कुल ऑरेंज शेड में हो गया है और ये हमारे जो plants है इसमें डालने के लिए ये रेडी है। तो ये जो फर्टिलाइज़र है दोस्तों, ये बहुत अच्छा है एडिनियम के plants के लिए। ये बहुत ज़्यादा ताकत देता है इसको, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में पोटासियम है, मैग्नीशियम है, हर तरह से इसके विटामिन इसमें नुट्रिशन मिल जाते हैं इसको। तो ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र मैंने बनाया है पोटासियम और पोटास बनाना पील्स का और पोटास डालकर, ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो इसको हर plants में थोड़ी थोड़ी डाल देनी है, देखिए गमले के अकॉर्डिंग। तो ये डेढ़ लीटर मैंने बनाया है और डेढ़ लीटर ये मेरे चार plants में अच्छे से पड़ गए हैं। तो ये जो पोटास है आप भी बना के देखिए कितना अच्छा ग्रोथ होता है, चाहे कोई भी एडेनियम हो, चाहे देसी एडेनियम हो या फिर हाइब्रिड, फूल हमेशा गर्मियों में इस तरह से ही खिलते रहेंगे। तो दोस्तों ये जो एडेनियम है इसी तरह के flowering हमेशा करता रहेगा, चाहे फरवरी से लेके आपको नवंबर तक इस तरह से बहुत अच्छे से flowering करता रहता है। नवंबर में जाके इसकी जो पत्तियाँ होती है वो धीरे धीरे गिरना शुरू हो जाती है। तो इस तरह दोस्तों हम अपने Adenium plants ki care करके ढेर सारे फूल ले सकते हैं। ये फर्टिलाइज़र डाल के ढेर सारे फूल हमेशा ले सकते हैं पूरा गर्मियों में। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी के साथ, और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी गार्डनिंग।